क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store तो देर किस बात की अभी लॉग इन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा उत्देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्बाव करना है हम अपनी e-seva गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्री स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नवश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी आदो स्वागत है आप सब का बिहार की खबरों में नवादा जिले के रोथाना शित्र के सियूर गाओं में रंगदारी नहीं देने पर बदमाशों ने कोट के एक मुंशी के साथ जम कर मार पीट की जिसे इलाज के लिए सदर हस्पताल में भर्टी कराया गया मुंशी के पहचान से उर गाओं निवासी विक्रम कुमार के रूप में किया गया बताया जा रहा है कि मुंशी कोट जाने के लिए घर से निकला था तबी गाओं से निकलने के पहले बदमाशों ने रास्ते में रोक कर उसके साथ मार पीट की पिड़ती युवक का कहना है कि उसके पास रहे कोट के कागजात और कुछ नगद रुपै समेत अन्य समान बदमाशों ने छीन लिया फिलहाल जखमी मुंशी का इलाज सदर अस्पताल में जारी है नवादा से ले के शाहपूर ओपी शित्र के शाहपूर गाउं में अकाशिय बिजली की चपेट में आने से एक बुजुर्ग विव्यक्त की मौत हो गई मौत के बाद परिश्णों में कोहराम मच गया नतक की पहचान शाहपूर गाउं निवासी आसीन मांशी के रूप में क्या गया बताया जा रहा है कि बुजुर्ग विव्यक्त खेत में काम कर रहे थे तभी अचानक अकाशिय बिजली गिर गई जिसकी चपेट में आने से उनकी मौत हो गई फिलाल पुलिस शव को अपने कबजे में लेकर पोस्ट माटन के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है आपको बता दे कि इससे पुर्व काशी चक थानाशित के जमुआ गाउं में वजप्राज से एक व्यक्त की मौत हो गई थी नवादा से एक बड़ी खवर सामने आ रही जहां पंचायत उपचुनाव समाथ होने के बाद मदमाशों ने पोलिंग एजेंट को गोली मार कर जखमी कर दिया जबकि उसके दो सगे भाई को मार पीट कर अधमरा कर दिया सभी घायलों को सदर अस्पताल में भड़ती कराए गया मामला में स्कौर थानाशित के रसूल पूरा पंचायत के हसंचक गाव की है घायलों में राम किशोर प्रसाद यादों के पुत्र आलोकरंजन अमित कुमार और अच्छे कुमार शामिल रहे आलोकरंजन को हाथ में गोली लगी है जक्मी आलोकरंजन ने बताये कि मा शकुंतला देवी उत्तरी भाग से पंचायत समीती सदस्य का चुनाव लड़ रही थी आलोकरंजन गाव के बूत नंबर 95 पर पोलिंग एजेंट का काम कर रहा था तब ही विरोधी खेमे के लोग बोगस बोटिंग करने का प्रयास कर रहे थे जिसका आलोकरंजन ने विरोध किया उस समय तो मामला को शान्त करा दिया गया लेकिन जैसे ही चुनाव समाप्थ हुआ वैसे ही विपक्षी खेमे के लोग आलोक रंजन के घर पर चड़ कर गोली बारी कर दी जिसमें आलोक रंजन के दाहिने हाथ को गोली चीरते हुए पार कर गई मुजफरपूर में एससपी कारयाले में भीशर आग लग गई आग लगने से कारयाले में रख्ये दस्तावेश जल कर खाक हो गई मौके पर कई दमकल की गाड़ी भी पहुँची दमकल की गाड़ी उने आग बुझाने का प्रयास किया वही घटना की सूचना मिलते ही एससपी डीएसपी मौके पर पहुँची आग की लपटे तेच होने पर तीन और दमकल की गाड़ीय मौके पर बुलाए गई बतादे कि दो कमरों में रख्ये दस्तावेश पूरी तरीके से जल कर खाक हो गए है मौझाफरपूर के अहियापूर थानाशित के कई गाड़ की हुई हत्या मामले का पुलस ने खुलासा कर दिया आपको बता दे कीबी बीते कुछ तिनपूर अलग-अलग तीन दिन नाइटगाड की हत्या का मामला सामने आया जिसके बाद पुलिस इस पूरे मामले की जाश परताल में जुट गई थी। वहीं पुलिस ने इस मामले में सलिप्त, मुक्य अभ्यूक्त, शिवचंद, पासवान और भूलवा को गिरफतार किया। वहीं पुलिस ने मौके से हत्या में इस्तमाल लोहे का सर्या, लकडी का ब वियो साखा और सिटी एस्पी ऑफिस के जो कुछ कार्याला है, उसमें काफी छती हुई है, विस्यस कर फाइलों की और आकड़ों की, अभी आग बुझाने का काम चल ला है, और लगबग आल्मोस्ट बुझ गई है, लेकिन फिर भी हम लोग अभी और पुर्सिस कर रहे हैं खवर पशिम चंपारट बेतिया के रामनगर से है, जहां लंबे समय से दो नामजद अभियुक्त फरार चल रहे हैं, वही कोट के आदेश के आलोक में अभियुक्तों के घर को कूर्की की गई, जहां रामनगर अंचलादीकारी विनोध मिश्रा के उपसिती में एवं रामन चित अनंत राम जानकारी देते हुए बताए कि सूरेश शर्मा, पिता स्वर्गे, प्रभु शर्मा, दीपु शर्मा, पिता सूरेश शर्मा, नामजद अभियुक्त हैं और लंबे समय से फरार हैं आए नामजद अभियुक्त सूरेश सर्मा, पिता सूरेश सर्मा, पिता सूरेश सर्मा ने पर्दीयां मिश्रा के निवासित हैं यह प्रार खोसित हो चुके हैं, इनके कुर्की जब्ती का आदेश नियाले से प्राप्त हुआ था आज के लिए बिहार की खबरों में बस इतना ही देशनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम की भी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store तो देर किस बात की अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाग से ज़ादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा देश हिना केवल उत्पात बेचना है बल्कि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्थर पर पहुँचाने जा रहे है skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ